Options for Tomorrow सब लोग बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आज के Option Analysis वीडियो में। वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और फिर आज शुरू करते हैं आज का ऑप्शन चेन। मार्केट ने NIFTY छोटा सा गैप अप लिया, BANK NIFTY ने गैप डाउन लिया। मार्केट NIFTY का गैप अप था जिसकी वजह से BANK NIFTY ने जो गैप डाउन लिया और BANK NIFTY का जो गैप डाउन था वो गैप डाउन कहीं ना कहीं BANK NIFTY को एक सपोर्ट जोन में खोलने का प्रिपरेशन कर लिया, जहां से उसने सपोर्ट लिया भी। फिलहाल NIFTY एक बियरिश मोड बनाने की कोशिश कर रहा है 19,400 से। तो क्या 19,400 एक रेजिस्टेंस हमें ऑप्शन चेन में दिखाई देना चाहिए? प्रीवियस डे का ओपन भी ऑलमोस्ट सेम पॉइंट है, अगर आप देखें तो ये एक रेजिस्टेंस जोन कल भी था NIFTY के लिए और कहीं ना कहीं आज भी शायद एक रेजिस्टेंस जोन बनने की कोशिश करेगा। ऑप्शन चेन में भी क्लियर कर लेंगे कि 19,400 और कल अगर हमने देखा था 19,400 अगर रेजिस्टेंस जोन था, सपोर्ट जोन हमारे पास क्या था 19,200 के आसपास था। आज क्या होता है, क्या सपोर्ट क्या रेजिस्टेंस होते हैं, let's see. नीचे एक ट्रेंड लाइन मैंने ड्रॉ की है, आप लोग भी ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर सकते हैं, हेल्प हो सकती है आपकी। 5 मिनट्स के चार्ट पे ये एक ट्रेंड लाइन है NIFTY के लिए, I hope ये आपकी हेल्प करे। चलिए ऑप्शन चेन में चलते हैं, एक बार चेक करते हैं। 19,400 के आसपास मूव कर रहा है मार्केट और अगर एक अच्छा रेजिस्टेंस अभी हम फिलहाल देखने की कोशिश करें तो 2,35,000 का ओपन इंटरेस्ट 19,500 पर दिख रहा है कहीं ना कहीं। और सपोर्ट अगर ढूंढने की कोशिश करें 2,80,000 ऑलमोस्ट 19,300। तो कल के जो नंबर्स थे जैसे 19,200 और 400, आज वो 100 पॉइंट ऊपर शिफ्ट होकर कहीं ना कहीं 19,300 और 500 हो चुके हैं। हालांकि 400 पर भी पुट कॉल राइटिंग काफ़ी अच्छी है, 2,82,000 का ओपन इंटरेस्ट है, बट साथ के साथ कहीं ना कहीं पुट राइटिंग भी 2,06,000 के आसपास ओपन इंटरेस्ट है। तो रेजिस्टेंस कहीं ना कहीं शायद जो है 450 के आसपास देखने को मिले, 450 500 के आसपास, क्योंकि ग्लोबल बड़ा नंबर आप, आप सभी लोग देख पा रहे हैं 19,500 ही एक अच्छा रेजिस्टेंस जो अभी फिलहाल नंबर्स 19,500 400 पर भी ज़्यादा है, बट फिलहाल मार्केट 19,400 के कहीं ना कहीं आसपास मूव कर रहा है। तो let's see क्या 400 ही रेजिस्टेंस बनता है, क्योंकि आरएसआई भी अगर देखें अभी फिलहाल हम, अगर आप आरएसआई को भी अभी देखेंगे तो आरएसआई अभी 60 क्रॉस नहीं कर पाए हैं, तो कहीं ना कहीं 60 अगर क्रॉस करता है तो ही शायद कहीं ना कहीं 500 को हम एक रेजिस्टेंस माने, क्योंकि आरएसआई 60 क्रॉस करेगा तो ही कहीं ना कहीं इस रेंज में मार्केट पहुंच पाएगा। फिलहाल NIFTY के लिए ये आप एक रेजिस्टेंस जोन मानकर चलिए 440 से लेके 410 के आसपास ये एक रेजिस्टेंस जोन फिलहाल मानकर चलते हैं। और नीचे सपोर्ट जोन आपके लिए क्लियर है, एक ये लेवल है थ्री हंड्रेड सिक्सटी फाइव के आसपास और उससे नीचे एक लेवल है थ्री हंड्रेड ट्वेंटी के आसपास, और नीचे आप जान रहे हैं कि थ्री हंड्रेड तो सपोर्ट है ही, तो कहीं ना कहीं फिर से एक सपोर्ट जोन मार्केट के लिए, NIFTY के लिए ये कहीं बन रहा है, जो कि आसपास टू नाइन्टी से लेके थ्री हंड्रेड टेन के आसपास है अभी फ़िलहाल ऑप्शन चेन में। फर्दर जो भी चेंजेस आएंगे वो चेंज आप देखते रहेंगे, फिलहाल ध्यान रखिएगा और बाकी अलर्ट रहिएगा, एक्सपायरी भी बहुत जल्द आने वाली है। BANK NIFTY को एक बार देख लेते हैं। BANK NIFTY ने जो गैप डाउन लिया, गैप डाउन के हिसाब से कहीं ना कहीं एक सपोर्ट जोन में चला गया, जो प्रीवियस सपोर्ट्स थे वहाँ पे, वहाँ से मार्केट ने सपोर्ट लिया। फिलहाल एक बियरिश मोड बनाने की कोशिश कर रहा है ये प्राइस एक्शन के हिसाब से, जहाँ पर कल एक डबल टॉप बनाने की कोशिश की और डबल टॉप का आज रिजल्ट आपको गैप डाउन भी देखने को मिला। तो छोटे छोटे लॉजिक्स हैं जो धीरे धीरे आप लोग को समझ में आ जाएंगे। फिलहाल यहाँ पर एक मूवमेंट था, ये प्राइस एक्शन कल का ओपनिंग ऑलमोस्ट, और फिलहाल यहाँ से एक बियरिश मोड भी बनाया है। आरएसआई में कोई खास स्ट्रेंथ गेन नहीं हुआ है। फिलहाल मार्केट जो मूव कर रहा है वो forty five thousand two hundred fifty के आसपास मूव कर रहा है। तो मीन्स अगर टू फिफ्टी है तो मीन्स ऊपर हमारे पास क्या होना चाहिए, फोर्टी फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड जो रेंज होना चाहिए, नीचे हमारे पास क्या होना चाहिए, फोर्टी फाइव थाउजेंड होना चाहिए। तो वही कल वाला नंबर है फोर्टी फाइव थाउजेंड और फोर्टी फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड। बीच में क्या रेंज आती है वो एक बार ऑप्शन चेन में चेक कर लेते हैं, क्या हमें कोई बड़े अपडेट्स मिल रहे हैं ऑप्शन चेन में। फिलहाल फोर्टी फाइव थाउजेंड थ्री हंड्रेड के आसपास मार्केट मूव कर रहा है और सबसे बड़ा अगर नंबर देखूं वन लाख नाइन्टी एट थाउजेंड का एक अच्छा ओपन इंटरेस्ट मुझे दिखाई दे रहा है फोर्टी फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड पे। Global round number forty five thousand five hundred is very good resistance, ध्यान रखिएगा। बात, बात करें सपोर्ट की तो कहीं ना कहीं two lakh forty nine thousand, yes forty five thousand, तो forty five thousand, forty five thousand five hundred same numbers, और बीच में एक कहीं ना कहीं सपोर्ट फोर्टी फाइव थाउजेंड टू हंड्रेड पर दिखाई दे रहा है, जिसमें टू लाख टेन थाउजेंड के आसपास एक ओपन इंटरेस्ट है। तो फोर्टी फाइव थाउजेंड टू हंड्रेड कहीं ना कहीं एक सपोर्ट हो सकता है। टूटता है तो फिर रेजिस्टेंस आपको फोर्टी फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड भी है, फोर्टी फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड भी है। तो फिलहाल BANK NIFTY में आ, रेजिस्टेंस जोन आपके पास यही है, रेजिस्टेंस जोन जो कल की थी रेजिस्टेंस जोन, ध्यान रखिएगा ये एक रेजिस्टेंस जोन है फोर्टी फाइव थाउजेंड फोर एटी से लेके फोर्टी फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड फिफ्टी के आसपास। और सपोर्ट जोन फिलहाल टू हंड्रेड पर एक सपोर्ट जोन दिखाई दे रहा है, लेकिन मुझे लगता है उसका काम शायद हो चुका है। Let's see यहाँ सपोर्ट लेता है कि नहीं। अगर ये ब्रेक होता है तो मार्केट फोर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास कहीं मूव करने की कोशिश करेगी और एक नया सपोर्ट जोन नीचे मीन्स फोर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास बनाने की कोशिश करेगा। तो अभी फिलहाल बियरिश आपको साफ दिख रहा है, ये साफ पैटर्न दिख रहा है बियरिश आप लोग को। प्लीज अगर किसी ने प्रॉफिट किया है फिलहाल बियरिश पैटर्न में और कॉम्बो कोर्स में पड़ा है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बता देना।
वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना जिससे कि कोई भी फर्दर वीडियो मिस ना हो। और जिन्होंने अभी तक गिव अवे में पार्टिसिपेट करने के लिए कॉम्बो कोर्स नहीं ज्वाइन किया है, ज्वाइन कर सकते हैं वेबसाइट पे जाके, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, टू ट्रिपल नाइन में पूरा कोर्स आप डाउनलोड कर सकते हैं। कोई प्रॉब्लम होती है तो seven zero one one two nine two nine six number मुझे मैसेज कर सकते हैं। मैं मिलता हूँ आपको फिर से नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.